तो 10 मई को कर्नाटक में विधानसभा के चुनाव होने हैं। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव की पृष्ठभूमि में हेलीकॉप्टरों की भारी मांग रही है। कांग्रेस, जेडीएस और बीजेपी के आला नेता हेलीकॉप्टर से राज्य का दौरा कर प्रचार में हिस्सा ले रहे हैं। खासकर चुनाव प्रचार के दौरान स्टार प्रचारक हेलीकॉप्टर का ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं।
और थोड़ा इस चीज़ का भी योगदान है कि चूंकि ये दो तीन बार पहले हो गया है, थर्ड प्रीवियस
कर्नाटक चुनाव को लेकर करीब 150 हेलीकॉप्टर और मिनी प्लेन पहले ही बुक हो चुके हैं। कर्नाटक में 100 से ज्यादा हेलीकॉप्टर और मिनी प्लेन हैं, लेकिन अधिक मांग के कारण राज्य के बाहर के हेलीकॉप्टर से संपर्क किया गया है। मांग की वजह से हेलीकॉप्टर की कीमत में भी 15 फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। बात करते हैं हेलीकॉप्टर के किराए की, तो एक घंटे के लिए टू सीटर हेलीकॉप्टर दो लाख दस हजार रुपए लेता है।
नहीं जो जो भी लोग
वहीं चार सीटर हेलीकॉप्टर की बुकिंग दो लाख तीस हजार रुपए प्रति घंटे के हिसाब से होती है।
हर जगह वाली जगह पर अपने आप को जाने से बचाएं और जो हैं बुजुर्ग हैं उन लोगों को इसमें
तेरह सीटर मिनी प्लेन का किराया जीएसटी सहित चार लाख प्रति घंटा है। कर्नाटक में मिनी विमानों के बजाय हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल बढ़ा है।
नुकसान हुआ नुकसान होता है
दिल्ली के नेता हेलीकॉप्टर की जगह मिनी प्लेन का इस्तेमाल करते हैं।
रूप में
मांग अधिक होने के कारण राज्य के बाहर से भी हेलीकॉप्टर लाए जा रहे हैं।
कि जो गियर है उसको आप
कर्नाटक राज्य के बाहर से 60 से अधिक हेलीकॉप्टर और मिनी विमान लाए गए हैं, जिसमें हैदराबाद, दिल्ली, कोलकाता, कोची, राजस्थान, गोवा, महाराष्ट्र से भी मिनी प्लेन और हेलीकॉप्टर को लाया गया है।
जो नॉर्मल
हेलीपैड पर आठ घंटे की अवधि के लिए हेलीकॉप्टर और मिनी विमान के लिए बीस हजार रुपए का शुल्क लिया जा रहा है।
डेफिनेटली ज़्यादातर जो जो
मैंगलोर और बेंगलोर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर आठ घंटे के लिए पचास हजार रुपए चार्ज हो रहा है।
प्रोपोर्शन है अपेक्षा
ब्यूरो रिपोर्ट, GSTV.
तो कर्नाटक विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीति गरमाई हुई है।
इसके अलावा।
तभी बात जब जाति जनगणना की आ रही है, तब अब इस मुद्दे पर कांग्रेस ने मोदी सरकार को घेर रही है, लेकिन खुद कांग्रेस ने इस ला, इसे लागू करने से हर बार परहेज की है।
राहुल गांधी ने कहा है कि हम मोदी सरकार पर लगातार जातीय जनगणना को लेकर दबाव बनाएंगे। हम ओबीसी जनगणना को रिलीज कराएंगे और दलित और ओबीसी आबादी को उनका हक दिलाने का काम करेंगे। कांग्रेस नेता राहुल गांधी को मानहानि मामले में सजा सुनाए जाने के बाद ओबीसी समुदाय के अपमान की बात सामने आई। बीजेपी नेताओं ने इसे लेकर कांग्रेस को जमकर घेरा। इसके बाद विपक्ष ने मौके का फायदा उठाते हुए जातिगत जनगणना के मुद्दे से बीजेपी को घेरने की कोशिश की। कांग्रेस नेता ने कहा कि बीजेपी अगर वाकई ओबीसी समुदाय या दलित के हितों को लेकर सोच रही है तो उसे जातिगत जनगणना करानी चाहिए, जिससे जरूरतमंद लोगों को उनका हक मिल सके। हालांकि भले ही कांग्रेस विपक्ष में बैठकर जातिगत जनगणना को लेकर हल्ला मचा रही हो, लेकिन इस मामले पर कांग्रेस सरकार का भी रुख कभी साफ नहीं रहा। राहुल गांधी के बयान के बाद ये साफ हो गया है कि 2024 लोकसभा चुनावों तक कांग्रेस जातिगत जनगणना के मुद्दे को जमकर उछालेगी। कांग्रेस इसे बीजेपी की हिंदुत्व पॉलिटिक्स का काट मानकर चल रही है। हालांकि कांग्रेस ने सरकार में रहते हुए जातिगत जनगणना तो कराई, लेकिन इसे लागू नहीं किया।
कर्नाटक में भी ऐसा ही देखने को मिला, जहां जातिगत सर्वे तो कराया गया लेकिन इसे जारी नहीं किया गया। Bureau report, GSTV.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत को वर्ष दो तक विकसित बनाने के लिए लक्ष्य के साथ आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने इसके लिए देश में कई योजनाओं, सरकारी स्तर पर विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक सुधार और विकास को गति देने के लिए अर्थव्यवस्था के विभिन्न आयामों को परिलक्षित किया है। इसके लिए कई गए कितने भी काम किए जाते हैं, लेकिन भाई कई योजना है जिसको धरातल पर उतारने के लिए और उसमें समय-समय पर बदलाव की जरूरत पड़ेगी।
विजन 2047 को लेकर अमित शाह ने वरिष्ठ अधिकारियों के साथ चिंतन शिविर की अध्यक्षता की। इसका उद्देश्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन 2047 को लागू करने के लिए एक कार्य योजनाओं को तैयार करना है। विजन 2047 के लिए गृह मंत्री ने पीएम मोदी के विजन 2047 के कार्य योजनाओं को धरातल पर उतारने की कोशिश करने को लेकर है। गृह मंत्री के मार्गदर्शन और पीएम मोदी के नेतृत्व में अलग 25 वर्षों के लिए रोड मैप के रूप में कार्य योजना को लागू किया जाना है। अमित शाह अपने मंत्रालय से संबंधित सभी क्षेत्रों के मुद्दों पर चिंतन शिविर में चर्चा की। गृह मंत्री ने एमएचए डैशबोर्ड, सरकारी भूमि सूचना प्रणाली, बजट उपयोगिता, ई ऑफिस और विशेष भर्ती अभियान आदि के कामकाज की भी समीक्षा की है। आत्मनिर्भर भारत, विभिन्न बजट घोषणाएं और महत्वपूर्ण लंबित मुद्दों पर चर्चा की। उन्होंने साइबर अपराध प्रबंधन, पुलिस बलों के आधुनिकीकरण, आपराधिक न्याय प्रणाली में IT के बढ़ते उपयोग, भूमि सीमा प्रबंध और तटीय सुरक्षा मुद्दों आदि के लिए परिस्थिति की तंत्र विकसित करने पर जोर दिया। शाह ने कहा कि एआई का उपयोग कर सीसीटीएनएस डेटाबेस के लिए खुफिया जानकारी तैयार की जानी चाहिए, जिससे शहरों को महिलाओं, बच्चों और कमजोर वर्गों के लिए सुरक्षित बनाया जा सके। इसके अलावा आपराधिक न्याय प्रणाली में IT के बढ़ते उपयोग, सरकारी भूमि सूचना प्रणाली, border land management and coastal सुरक्षा, आजादी का अमृत महोत्सव, विकसित भारत के लिए विजन 2047 के तहत विभिन्न आयाम रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता हासिल करना, तकनीक संचालित और ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था, water vision at the rate 2047, ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता हासिल करना, 5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाना जैसे मुद्दों को सम्मानित किया गया है। Bureau report, GSTV.
इस साल देश में 12,500 किलोमीटर राजमार्गों का विकास और निर्माण होगा। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने चालू वित्त वर्ष के लिए यह लक्ष्य पाने की योजना बनाई है।
वित्त वर्ष 2023-24 के लिए मंत्रालय ने 12,500 किलोमीटर लंबे राजमार्गों के निर्माण और 12,000 किलोमीटर लंबे राजमार्ग के विकास की परियोजना आवंटित करने का लक्ष्य रखा है। इस क्रम में वित्त वर्ष 2023-24 में बुनियादी ढांचा निवेश ट्रस्ट के जरिए 10,000 करोड़ रुपए जुटाने की योजना भी शामिल है। मंत्रालय ने 31 मार्च को समाप्त वित्त वर्ष में बताए गए राजमार्गों का अभी ब्यौरा नहीं जारी किया। इससे पहले वित्त वर्ष 2021-22 में उसने दस हजार चार सौ सत्तावन किलोमीटर, वर्ष 2020-21 में 13,327 किलोमीटर और वर्ष 2019-20 में दस हजार दो सौ सैंतीस किलोमीटर राजमार्ग बनाए थे। नवनिर्मित राजमार्गों पर वाहनों को लाइन में चलने के लिए साइन बोर्ड और रोड मार्किंग के विश्व स्तरीय मानकों का पालन किया जा रहा है। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे पर वैश्विक मानकों के अनुरूप साइन बोर्ड एवं रोड मार्किंग को अंतिम रूप दिया जा रहा है। आगे चलकर सभी राष्ट्रीय राजमार्गों पर भी इन मानकों को लागू करने की योजना है। Bureau report, GSTV.
क्या कभी आपने सोचा है कि भारत में बाएं और अमेरिका में वाहन दाएं ओर क्यों चलते हैं? अमेरिका समेत कई देशों में वाहन सड़क के दाएं चल, दाएं ओर चलते हैं। उनकी स्टीयरिंग बाईं ओर होती है, जबकि भारत में इससे उलट है। भारत में गाड़ियों की स्टीयरिंग बाईं ओर होती है और वाहन सड़क के दाईं ओर चलते हैं। आइए जानते हैं इसकी वजह क्या है।
भारत में आपको सड़क पर चलने के लिए सबसे पहले यही सिखाया जाता है कि हमेशा बाईं ओर चलना है। सोचिए, अगर अचानक कोई आपसे कहे कि बाएं नहीं दाएं साइड में चलना है, ऐसी स्थिति में हैरान होने की जरूरत नहीं है। नाटो की तरह यह नियम बदलने वाला नहीं है। लेकिन अगर आप अमेरिका, चीन या यूरोपियन देशों में जाए तो रोड पर चलने की अपनी इस आदत को जरूर बदलना पड़ेगा। दरअसल कुछ देशों में वाहन सड़क के दाईं ओर यानी राइट हैंड साइड पर चलते हैं। ऐसे में उनकी स्टीयरिंग लेफ्ट साइड में होती है। वहीं इसके उलट भारत में वाहन सड़क पर बाईं ओर यानी लेफ्ट हैंड साइड चलते हैं, लेकिन उनकी स्टीयरिंग इसके उलट राइट साइड में होती है। रिपोर्ट के मुताबिक इस समय दुनिया में करीब एक देशों में सड़क पर दाईं ओर यानी राइट हैंड दिशा में वाहन चलाने का या खुद चलने का नियम है। वहीं छिहत्तर देशों में सड़क पर बाईं ओर यानी लेफ्ट हैंड साइड में वाहन चलाने या खुद को चलने का नियम है। कहा जाता है कि सदियों पहले सड़कों पर बाईं ओर यानी कि लेफ्ट हैंड साइड चलने के नियम का ही पालन किया जाता था, लेकिन सड़कों पर दाईं ओर राइट हैंड साइड चलने की शुरुआत पहली बार अठारहवीं शताब्दी में हुई थी। मिली जानकारी के मुताबिक रोमन साम्राज्य में सड़कों पर बाईं ओर चलने का नियम था। दरअसल अठारहवीं शताब्दी में संयुक्त राज्य अमेरिका में टीमस्टर की शुरुआत हुई थी। यह एक बड़ा वैगन होता था जिसे घोड़ों की एक टीम खींचती थी। इस वैगनों पर घोड़ा गाड़ी चलाने वाले को कोई जगह नहीं होती थी। वो दाएं हाथ से अपने चाबुक से सभी घोड़ों पर कंट्रोल करता था। इसके कारण अमेरिकी लोगों को सड़क पर बाईं ओर चलने के नियम में बदलाव करना पड़ा। इसके बाद अमेरिकी लोगों सड़क पर दाईं ओर चलने लगे। इस नियम को सबसे पहले अमेरिका में सत्रह में लागू किया गया था। दरअसल ब्रिटेन में कभी टीमस्टर नहीं चलाए गए, लिहाजा यहाँ नियम में कोई बदलाव नहीं करना पड़ा। वहीं एक बात यह भी है कि ब्रिटेन ने भारत पर करीब 200 साल तक राज किया, इसी वजह से भारत में भी सड़क पर बाईं ओर चलने का नियम बना हुआ है। Bureau report.